नमस्कार विद्यार्थियों, स्वागत है आपका हमारे इस YouTube channel में। और आज हम पढ़ेंगे disposal of fullness in garments:Gathers, Frill and Zipper के बारे में। तो चलिए देखते हैं गैदर्स के बारे में। गैदर से तात्पर्य चुन्नटों से है। चुन्नटों से परिधान का रूप खिल उठता है, इसकी सुंदरता में चार चाँद लग जाते हैं। ये परिधान को मनचाहा आकार प्रदान करता है। चुन्नटें पेटीकोट, स्कर्ट, फ्रॉक, नाइटी आदि में चुन्नटें डाली जाती हैं। इससे परिधान की पूर्णता तो आती ही है, इसकी चौड़ाई में भी पूर्णता आ जाती है। मोटे कपड़े पर तो चुन्नटें अधिक नहीं शोभा देती, परंतु महीन, पतले और बारीक कपड़ों पर चुन्नटें डालने से परिधान की शोभा में अतिशय वृद्धि देखी जाती है। इसका प्रयोग आस्तीन, गले, नाइटी में वक्ष के आसपास भी किया जाता है। इन्हें बनाने के लिए कपड़े के किनारे से एक सेंटीमीटर की दूरी छोड़कर सादे टाके से सिल दिया जाता है। फिर इसके धागे को खींचकर सुंदर सी चुन्नटें तैयार कर ली जाती हैं। फिर इसे मशीन की सिलाई से पक्का कर लिया जाता है। परिधान में चुन्नटें कहाँ पर कितनी मात्रा में डालनी है यह स्थान विशेष पर निर्भर करता है। जैसे फ्रॉक पर जोड़े जाने वाले घेरे में घनी चुन्नटें डाली जाती हैं, जबकि आस्तीन पर डाली जाने वाली चुन्नटें अपेक्षाकृत कम घनी होती हैं। इसी तरह साधारण फ्रॉक की तुलना में बेबी फ्रॉक में अधिक घनी चुन्नटें डाली जाती हैं। Frill या झालर। कपड़े की पट्टी पर झालर या फ्रिल, Frill बनाकर मूल वस्त्र के किनारों पर लगा दी जाती है। परिधान को सुंदर एवं आकर्षक बनाने के लिए इसे कमर, गले, आस्तीन, घेरे के नीचे वाले भाग आदि में लगाया जाता है। अधिक घेरे वाले झालर या Frill बनाने के लिए कपड़े की चौड़ाई से तीन गुना अधिक कपड़ा लिया जाता है। सामान्य चुन्नटों के लिए दो गुना कपड़ा और सामान्य चुन्नटों के लिए और साधारण चुन्नटों के लिए तीन गुना कपड़ा लिया जाता है। पर्दे, कुशन कवर, बेड कवर, खिड़कियों के पर्दे आदि की झालर या Frill से सजाया जाता है। तो इस तरह यह था Frill या झालर। Frill का या झालर का उपयोग किसमें किया जाता है? पर्दा, कुशन कवर, बेड कवर, खिड़कियों के पर्दे आदि में झालर देकर हम उन्हें सुंदर बनाते हैं। अब हम पढ़ेंगे Zipper के बारे में। Zipper या चैन। Zipper का उपयोग अधिकांशतः पुरुषों के परिधान में विशेषकर पैंट, जैकेट आदि में किया जाता है। ये प्लास्टिक, नायलॉन, स्टील, पीतल आदि के बने होते हैं। आमजन Zipper को चैन या जिप भी कहते हैं। महिलाओं के तंग फिटिंग वाले वस्त्रों में भी Zipper का प्रयोग किया जाता है। Zipper के दो भाग होते हैं। हर भाग में दांत बने होते हैं। दांत वाला भाग बाहर की ओर रहता है।
सड़क पट्टी चैन होल्डर की सहायता से इनके दांत परस्पर फंस जाते हैं। Zipper को बटन पट्टी पर लगाना काफ़ी आसान होता है। Zipper को परिधान की बटन पट्टी पर रखकर सावधानी पूर्वक सिल दिया जाता है। Zipper आप सभी लोग जैसे कि जानते हैं कि पुरुषों के परिधान में जब हम पैंट या जैकेट में हम चैन लगाकर इसका इस्तेमाल करते हैं। तो ये था हमारा Zipper. तो स्टूडेंट, आज हमने पढ़ा गैदर्स, Zipper और Frill के बारे में। उम्मीद करती हूँ आपको ये टॉपिक समझ में आया होगा। अब मुझे दीजिए इजाज़त, जुड़े रहिए मेरे साथ और धन्यवाद।